हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल में। तो आज का जो टॉपिक है वो है एनसीवीटी एग्ज़ाम, जो प्रैक्टिकल माह दिसंबर यानी एनसीवीटी जो एग्ज़ाम हो रहे हैं, जिसके अंदर आपकी जो प्रैक्टिकल की जो परीक्षा है वो बात कर रहे हैं अपने 2021 के बारे में। और यह जो परीक्षा है ये आपकी 16 और 17 जो दिसंबर है उसको जो होने वाली है। और इसके अंदर जो IT की जो परीक्षा है इसके अंदर जो ईयर रहेगा वो है सेकंड ईयर की। तो आज मैं चर्चा करूंगा आपके साथ है कि सेकंड ईयर की जो प्रायोगिक परीक्षा है जो एनसीवीटी की जो 16 और 17 तारीख को होने वाली है, उसके अंदर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट जो प्रैक्टिकल मैं बताऊंगा उसके आने की चांसेस ज़्यादा है, यानी 99% अपने कह सकते हैं कि उनमें से कोई भी तीन प्रैक्टिकल आपके कंफर्म आ सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। अपना जो पहला टॉपिक है वो है डीसी शंट मोटर से। जो डीसी जो स्टार्टर्स होते हैं या अपने कह सकते हैं जो डीसी मोटर है, डीसी मोटर का जो टॉपिक है इसके अंदर से आपके दो प्रैक्टिकल इंपॉर्टेंट बन रहे हैं डीसी मोटर में। डीसी मोटर की बात करें दो प्रैक्टिकल कौन कौन से, जैसे कि जो पहला प्रैक्टिकल अगर अपने चर्चा करते हैं तो वो है कि three point starter. Three point starter का आपके थ्री पॉइंट स्टार्टर के भागों का अध्ययन करना है, यानी आपका उद्देश्य क्या रहेगा कि थ्री पॉइंट स्टार्टर के भागों का अध्ययन। थ्री पॉइंट स्टार्टर के भागों का आपको अध्ययन करना है, यानी इसके एनवीसी भाग, यानी आपको थ्री पॉइंट स्टार्टर का क्या बनाना है, यहाँ पर डायग्राम बनाना है और उसके भागों का अध्ययन करना है। यानी अध्ययन के अंदर जैसे कि आपके आ जाता है कि एनवीसी, ओएलसी और सीरीज वाइंडिंग, और जैसे कि बात करें अपने शंट थ्री पॉइंट स्टार्टर का यूज़ किस लिए करते हैं, अपने डीसी शंट मोटर को चलाने के लिए यूज़ में लाया जाता है, तो उसके लिए, ठीक है। तो यहाँ पर अगर बात करें कि थ्री पॉइंट स्टार्टर के भागों का अध्ययन करना, यानी उसके एनवीसी, ओएलसी और हैंडल जो स्टड हो गए और उसके अंदर जो तीन टर्मिनल होते हैं, जैसे तीन टर्मिनल, एक तो आपका आपका लाइन का, उसका फील्ड का और आर्मेचर का, ये कौन कौन से टर्मिनल होते हैं और इनको किस तरीके से चेक किया जाता है उसके बारे में आपका प्रैक्टिकल आ सकता है। तो पहला जो प्रैक्टिकल डीसी मशीन मोटर के अंदर से जो बनता है वो है आपका थ्री पॉइंट स्टार्टर के भागों का अध्ययन करना। उसके बाद में चर्चा करते हैं दो नंबर यानी प्रैक्टिकल के बारे में। यह आपको आ सकता है कि थ्री पॉइंट जो स्टार्टर है, थ्री पॉइंट स्टार्टर से आपको डीसी जो शंट मोटर है, डीसी शंट मोटर को आपको चलाना है। थ्री पॉइंट स्टार्टर के द्वारा डीसी शंट मोटर को आपको क्या करना है, उसको चलाना है। यानी एक आपको चाहिए डीसी शंट मोटर चाहिए और एक आपको थ्री पॉइंट स्टार्टर चाहिए। तो उद्देश्य क्या हो जाएगा इसका कि थ्री पॉइंट स्टार्टर के द्वारा डीसी शंट मोटर को चलाने का अध्ययन करना।
ठीक है, अब बात करते हैं कि थ्री पॉइंट स्टार्टर और थ्री पॉइंट स्टार्टर से डीसी मोटर को चलाने के लिए इनमें से आपको किस तरीके के जो डायग्राम है वो आपको वेरीफाई करने हैं। तो थ्री पॉइंट स्टार्टर के भागों का अध्ययन की अगर बात करता है, अगर क्वेश्चन आपका भागों का अध्ययन आता है तो आपको पूरा का पूरा प्रॉपर है जिस तरीके से आपको डायग्राम बनाना है, इस तरीके से, इस तरीके से डायग्राम बनाना है और यहाँ पर आपको स्टड लगानी है इस तरीके से और यहाँ पर ओएलसी लगा देनी है और यहाँ से कनेक्शन का प्लस और उसके बाद में ये फील्ड वाइंडिंग आ जाती है, यहाँ से आर्मेचर आ जाता है, उसके बाद में यहाँ से एनवीसी हो जाती है, आर्मेचर चला जाता है और इस तरीके से यहाँ पर आपको एनवीसी बना देनी है। यानी प्रॉपर जो डायग्राम है वो आपको थ्री पॉइंट स्टार्टर के भागों के अध्ययन के अंदर प्रॉपर डायग्राम आपको बनाना है। अगर बात करता है थ्री पॉइंट स्टार्टर से डीसी शंट मोटर को चलाने का, तो आपको किस तरीके से डायग्राम बनाना है, तो आपको ये डायग्राम आपको बिल्कुल भी नहीं बनाना है। जो मैं बताऊंगा वो डायग्राम आपको वहाँ पर क्या करना है, सबमिट करना है। तो देखिए जो डायग्राम है उसके बारे में अपने चर्चा करते हैं। सबसे पहले आपको इस तरीके से एक बॉक्स बनाना है। बॉक्स में आपको तीन पॉइंट लिखने हैं। एक का आ गया लाइन, एफ यानी फील्ड का और आर्मेचर। उसके बाद में लाइन को है वो एक आप आईसी डीपी के द्वारा आप इसको कनेक्टेड कर दोगे और यहाँ से आप क्या लगा दोगे, फ्यूज़। ये आपका हो गया प्लस टर्मिनल। उसके बाद में चर्चा करते हैं अपने माइनस की। माइनस के बाद में यहाँ से भी आपको एक आईसीडीपी लगानी है और उसके बाद में यहाँ जो आपका आएगा वो आर्मेचर, इस तरीके से आपको कनेक्टेड करना है और फिर यहाँ से आपको ये आपकी आ जाएगी सीरीज यानी शंट मोटर। ये एस एच, ये ए और ये लाइन का आ गया। तो ये जो डायग्राम है ये आपको इसके अंदर आपको बनाना है। अगर थ्री पॉइंट स्टार्टर के भागों के अध्ययन में बात करें तो इस तरीके से डायग्राम आपको स्ट्रक्चर बनानी है और यहाँ पर आप लिख सकते हो इस तरीके से इसको हेडलाइन करके आई सी डी पी और इस तरीके से यहाँ पर डॉटेड करके आप लिख सकते हो ये कौन सी है, डीसी शंट मोटर। इस तरीके से आप इसको मेंशन कर देते हो। यहाँ से आप कर सकते हो कि थ्री पॉइंट स्टार्टर, ये जो प्रैक्टिकल रहेगा इस तरीके से। तो डीसी जो मोटर है इसके अंदर दो प्रैक्टिकल है, थ्री पॉइंट स्टार्टर के भागों का अध्ययन करना और थ्री पॉइंट से डीसी शंट मोटर को चलाना है। तो इस तरीके से डायग्राम, और अगर बात करें भागों के बारे में अध्ययन तो ये प्रॉपर डायग्राम आपको बनाना है। चलिए अब चर्चा करते हैं अपने नेक्स्ट प्रैक्टिकल के बारे में। अगला जो प्रैक्टिकल है वो क्या आ सकता है कि थ्री फेज इंडक्शन मोटर के बारे में, यानी three phase induction motor. Three phase induction motor के बारे में आपके तीन प्रैक्टिकल बनते हैं। किस तरीके से कि सबसे पहले आपका जो प्रैक्टिकल है वो क्या आएगा कि थ्री फेज जो इंडक्शन मोटर होती है उसके भागों का अध्ययन।
थ्री फ़ेज़ इंडक्शन मोटर के आपको क्या करना है, भागों का अध्ययन करना है। भागों के अध्ययन के अंदर आपको क्या आ जाएगा, जैसे कि जो थ्री फ़ेज़ इंडक्शन मोटर होती है उसके अंदर इस तरीके से मशीन की जो बॉडी होती है, यहाँ से आपके वाइंडिंग लपेटी जाती है जिसे फील्ड वाइंडिंग बोलते हैं। यहाँ टर्मिनल बॉक्स होता है, आई होल होता है और ये सिलिकॉन स्टील की इस तरीके से स्ट्रक्चर होती है, खांचे होते हैं जिनमें क्या होती है, वाइंडिंग लपेटी जाती है। आपको इस तरीके से यानी बॉडी है वो आपको बनानी है डायग्राम में, अगर इंडक्शन मोटर के भागों का अध्ययन के बारे में आता है। उसके बाद में आपको स्क्विरल के जो गिलहरी पिंजरा का जो रोटर होता है वो आपको इस तरीके से यहाँ से बनाना है। इस तरीके से आपको छड़े दिखानी है इस तरीके से। तो यहाँ पर लिखना है गिलहरी पिंजरा रोटर लिखना है। ये सिंगल केज है तो सिंगल, अगर इसमें डबल है तो आप डबल का भी बना सकते हो, बाकी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। आपको ओनली फॉर एक बॉडी का डायग्राम बनाना है और एक आपको स्क्विरल केज इंडक्शन मोटर के रोटर का आपको डायग्राम बनाना है। यहाँ पर आपको लिखना है कि गिलहरी पिंजरा रोटर और इसके भागों के बारे में अध्ययन करना है। और यहाँ पर आप लिख सकते हो ये एंड रिंग, एंड रिंग, और ये आप लिख सकते हो बार यानी छड़। उसके बाद में ये किसका बना होता है उसके बारे में लिख सकते हो। बाहरी जो केज है वो किसका बना होता है, आंतरिक केज किसका बना होता है, ये चीज़ आप यहाँ पर लिख सकते हो। उसके बाद में ये बॉडी किसकी बनाई जाती है, कास्ट आयरन की, और आई होल, यहाँ नेम प्लेट ऐसे वगैरह आप कर सकते हो। तो जो पहला प्रैक्टिकल है थ्री फ़ेज़ इंडक्शन मोटर में से थ्री फ़ेज़ इंडक्शन मोटर के भागों का अध्ययन, तो इस तरीके से भागों का अध्ययन करना है। जैसे कि औजार और सामग्री की बात करें, क्या क्या चाहिए कि combination plier, cutting plier, spanner set पूरा एक चाबी का होना चाहिए अपने पास, क्योंकि मोटर खोलने के लिए मैलेट होना चाहिए, और अगर बात करें कॉटन वेस्ट होने चाहिए इत्यादि। उसके बाद में आपको वर्किंग मेथड किसी भी प्रैक्टिकल में आपको नहीं करना है। और आगे सावधानी क्या रखनी है कि मोटर को खोलते समय सबसे पहले मार्किंग कर लेनी चाहिए। और दो नंबर क्या होगी कि जब आर में रोटर को जब बाहर निकाल रहे हैं तो सावधानी से निकालना चाहिए ताकि वाइंडिंग से टच ना हो जाए, कोई वाइंडिंग का सिरा ओपन ना हो जाए। और उसके बाद में तीन नंबर की पॉइंट करें कि भागों का अध्ययन करते समय सभी पार्ट्स को अच्छे तरीके से देखें और आराम से वाइंडिंग को खोलना चाहिए ताकि किसी प्रकार से मोटर को चोट न लगे, ताकि मोटर की जो कोई भी कॉइल है वो ब्रेक ना हो जाए, ताकि अगर बाद में स्टार्ट करने पर कोई भी वाइंडिंग जल भी सकती है। उसके बाद में आपको परिणाम जरूर लिखना है, रिजल्ट लिखना है। रिजल्ट में आप क्या लिखोगे कि हमने थ्री फ़ेज़ इंडक्शन मोटर के भागों का अध्ययन सफलतापूर्वक किया। इस तरीके से आप प्रैक्टिकल लिख सकते हो। उसके बाद अपनी चर्चा करते हैं दो नंबर प्रैक्टिकल के बारे में। इसका जो थ्री फ़ेज़ इंडक्शन मोटर का जो दो नंबर प्रैक्टिकल है वो आ सकता है कि थ्री फ़ेज़ इंडक्शन मोटर की स्पीड कंट्रोल।
थ्री फ़ेज़ इंडक्शन मोटर की speed control. Three phase induction motor की स्पीड कंट्रोल का मतलब है कि आपको यानी स्टार्टर के द्वारा मोटर से चलाएगा और स्टार्टर से आपको मोटर को चलाना है। जैसे कि थ्री फ़ेज़ इंडक्शन मोटर की बात करें अपने तो इसके जो बॉडी है, बॉडी के अंदर जो वाइंडिंग की गई है, यहाँ पर आपको क्या करना है कि एक रेगुलेटर यानी रियोस्टेट आपको एक वाइंडिंग के, जैसे कि आप थ्री फ़ेज़ जो स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर होती है, थ्री फ़ेज़ स्लिप रिंग जो इंडक्शन मोटर होती है, उसके अंदर रेजिस्टेंस लगते हैं सबसे पहले स्टार्टर में। स्टार्टर के अंदर क्या लगते हैं? रेजिस्टेंस इस तरीके से रेजिस्टेंस लगते हैं आर वाई और बी। तो इस मोटर को स्टार्ट करने के रेजिस्टेंस लगाए जाते हैं और जब मोटर को स्टार्ट किया जाता है तो मोटर क्या चलती है? धीरे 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 चलती है। अब जैसे जैसे अपने, यानी वो रोटेटिंग स्विच, रोटरी स्विच होता है, जैसे जैसे उसको घुमाएँगे तो रेजिस्टेंस सारे के सारे बाहर हो जाएँगे और मोटर क्या लगने चाहिए स्पीड से। तो अपना इसी तरीके से डायग्राम इसका बना सकते हैं। स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर का आपको डायग्राम बना सकते हैं रियोस्टेट रेजिस्टेंस द्वारा, अगर आपका स्पीड कंट्रोल का मेथड आता है, क्योंकि अपने को बाहर से कोई भी एक एक्सटर्नल प्रतिरोध लगाना है ताकि उसकी वोल्टेज को ड्रॉप करे और जितनी कम वोल्टेज आएगी मोटर उतनी कम घूमेगी। तो यहाँ से स्पीड कंट्रोल का मेथड अपने आ सकता है। तो थ्री फ़ेज़ इंडक्शन मोटर ये आपके दो प्रैक्टिकल हो गए हैं। अगर बात करें कि इसके अंदर किसी भी प्रकार से कोई भी स्टार्टर से कोई भी रिलेटेड कोई प्रैक्टिकल नहीं पूछा गया है, कोई भी स्टार्टर का मेंशन नहीं किया गया है कि आपको डी स्टार्टर से किसी मोटर को चलाना है या फिर स्टार डेल्टा से किसी को चलाना है या मैनुअल या ऑटोमेटिक से किसी को चलाना है, ऐसा कुछ भी आपके प्रैक्टिकल में नहीं आने वाला है। इसके दो प्रैक्टिकल हो गए, थ्री फ़ेज़ इंडक्शन मोटर के दो प्रैक्टिकल, स्पीड कंट्रोल और उसके भागों का अध्ययन। यहाँ पर अपने चर्चा करते हैं, एक प्रैक्टिकल इसके अंदर रह जाता है आपका डीसी मोटर का जो प्रैक्टिकल था वो थ्री पॉइंट स्टार्टर से भागों का अध्ययन, थ्री पॉइंट स्टार्टर से डीसी शंट मोटर, और एक प्रैक्टिकल आपका आ सकता है कि डीसी शंट मोटर की स्पीड कंट्रोल, शंट मोटर की स्पीड कंट्रोल। स्पीड कंट्रोल के अंदर आपको क्या करना है, सिंपल सा है कि स्पीड कंट्रोल में आपको या तो आर्मेचर के समांतर में एक रेजिस्टेंस जोड़ देना है इस तरीके से, परिवर्तित मान का आपको क्या जोड़ना है, रेजिस्टेंस जोड़ना है समांतर में, या आप जोड़ सकते हो शंट वाइंडिंग के समांतर में, या जोड़ सकते हो आप आर्मेचर वाइंडिंग के समांतर में। आप कौन सा मेथड यूज़ कर रहे हो स्पीड कंट्रोल का, वो अगर आपका आता है कि आर्मेचर के द्वारा आपको स्पीड कंट्रोल करनी है तो आपको क्या करना होगा कि जो आर्मेचर है इस तरीके से इसके आपको सीरीज में क्या लगाना है, एक रियोस्टेट लगा सकते हो। अगर पूछा जाता है फील्ड वाइंडिंग के तो फील्ड वाइंडिंग के समांतर में लगा सकते हो। अगर सीरीज में पूछा जाता है तो सीरीज में, अगर समांतर में पूछा जाता है तो इसके समांतर में आप एक रियोस्टेट लगा दोगे और उससे अगर अपने कम ज़्यादा करेंगे तो वोल्टेज कम जाएगी, जिसके कारण मोटर कम घूमेगी। अगर फील्ड की बात करें, फील्ड में फ्लक्स के मान को परिवर्तित करके अपने स्पीड की स्पीड को अपने क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं।
तो ये चीज़ आपका जो प्रैक्टिकल है वो रहेगा। डीसी शंट मोटर से तीन प्रैक्टिकल, थ्री पॉइंट स्टार्टर का अध्ययन, थ्री पॉइंट से डीसी मोटर को चलाना और थ्री पॉइंट से यानी जो शंट मोटर है उसकी स्पीड कंट्रोल करना, ये प्रैक्टिकल आपके रहेंगे। ठीक है, तो तीन और दो पाँच, टोटल पाँच प्रैक्टिकल हो गए हैं। अब एक जो लास्ट टॉपिक रह जाता है उसके बारे में अपने चर्चा करते हैं। लास्ट प्रैक्टिकल, लास्ट प्रैक्टिकल क्या है कि सीआरओ। अपने तीन टॉपिक हैं, एक तो है CRO, DC motor, three phase induction motor. ये तीन टॉपिक है, इन तीनों में से कोई भी एक इसका प्रैक्टिकल, एक इसका और एक इसका, टोटल आपके जो है वो तीन क्वेश्चन आपसे पूछे जाएँगे एनसीवीटी एग्जाम में। ठीक है, तो ये सत्रह तारीख को जो पेपर आ जाएगा सोलह को, वो रिपीट नहीं होगा सत्रह को, कभी भी नहीं होगा, क्योंकि अपने देखा था कि इसमें आपके जो डीसी शंट मोटर में अब तीन प्रैक्टिकल थे, इसमें दो थे, टोटल पाँच हो गए, तो इसमें से एक आएगा, इसमें एक आएगा, जो बाकी बच गए हैं उनके भी चांसेज है आपके सत्रह तारीख को आने के। तो आपको कम्प्लीटली जो प्रैक्टिकल बताए जा रहे हैं वो आपको याद करने हैं, क्योंकि आपको नहीं पता कि आपका जो प्रैक्टिकल है वो किस दिन होने वाला है और कौन सा आपको आने वाला है। अब अपने सीआरओ से बात करते हैं, तो सीआरओ आपको पता है कि सीआरओ का जो उपयोग है वो अपने जनरली जो यूज़ करते हैं आईटीआई में, वो साइन वेव को देखने के लिए किया जाता है। जैसे अपने अलग अलग जयमान की तरंगों को प्रदर्शित करने के लिए अपने यूज़ करते हैं कि जो साइन वेव है वो किस तरीके से चलती है, या फिर अपने कह सकते हैं कि इसकी वोल्टेज का मान क्या है, इसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो क्या है। तो अपनी फ्रीक्वेंसी और वोल्टेज को मेजरमेंट करने के लिए भी क्या करते हैं, अपने सीआरओ का यूज़ करते हैं। जनरली जो प्रैक्टिकल के अंदर जो आपसे पूछा जाएगा वो होगा आपके, यानी इसकी वेव फॉर्म को आपको प्रदर्शित करना होगा। तो आपको सबसे पहले आ सकता है प्रैक्टिकल में क्या आएगा कि सीआरओ के द्वारा साइन वेव की फ्रीक्वेंसी को आपको क्या करना है कि मेजरमेंट करना है, या फिर कह सकते हैं कि सीआरओ के द्वारा आपको एसी की साइन वेव को प्रदर्शित करना है। यानी आपको पर्दे सीआरओ होता है इस तरीके से, इस तरीके से सीआरओ, इसका जो यहाँ पर एक पर्दा लगा होता है और यहाँ पर कुछ बटन्स होते हैं जो इसको कंट्रोल करने के लिए होते हैं। यहाँ पर एक्सेस और वाई एक्स होता है और जो साइन वेव है वो इस तरीके से यहाँ से चलती हुई इस तरीके से दिखाई देती है। यानी पर्दे पर आपको शो करवानी है कि जो वेव फॉर्म है वो किस तरीके से चलती है, साइन वेव या फिर स्क्वायर वेव। तो पहला प्रैक्टिकल क्या आएगा कि साइन वेव को आपको क्या करना है, शो करना है। साइन वेव को क्या है, सीआरओ से साइन वेव को देखने का अध्ययन करना। दो नंबर जो प्रैक्टिकल है वो आ सकता है कि रेक्टिफायर के द्वारा, यानी डायोड का उपयोग करके डायोड का उपयोग करके आपको जो डीसी की वेव फॉर्म है, हाफ़ वेव का यूज़ करोगे तो इस तरीके से आपको मिलेगी। अगर आपको हाफ़ वेव पूछा, हाफ़ वेव रेक्टिफायर के बारे में पूछा तो आपको इस तरीके से, अगर फुल वेव की बात कर रहा है, फुल वेव रेक्टिफायर की बात कर रहा है तो आपको इस तरीके से पल्सेटिंग डीसी को आपको प्रदर्शित कर, करने के बारे में पूछ सकता है। तो क्वेश्चन क्या आएगा कि सीआरओ के द्वारा डायोड का उपयोग करके फुल वेव रेक्टिफायर से वेव का अध्ययन करना, या फिर आ सकता है हाफ़ वेव रेक्टिफायर के द्वारा अपने वेव फॉर्म का अध्ययन करना। ठीक है, इसके द्वारा अपने क्या करेंगे, इसके अंदर एक डायोड लगा देंगे, इसमें अपने ब्रिज भी लगा सकते हैं या फिर फुल वेव अपने यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद में तीन नंबर जो प्रैक्टिकल आएगा वो तीन नंबर है कि फ़ंक्शन जनरेटर का यूज़ करके, फ़ंक्शन जनरेटर का यूज़ करके अपने क्या करना है कि साइन वेव को क्या करना है, परिवर्तित करना है, यानी साइन वेव की फ्रीक्वेंसी को, साइन वेव जो आवृत्ति है उसको बढ़ाना है, या फिर अपने कह सकते हैं कि अलग अलग मान की अपने ज्या तरंग प्रदर्शित कर सकते हैं। एसी की, एसी की जो वेव फॉर्म होती है जनरली वो आपकी एक तो होती है साइन वेव, एक क्या देखते हो आप स्क्वायर वेव, इस तरीके से जो चलती है वो क्या है स्क्वायर वेव। तीन नंबर की अगर बात करें तो वो है आपकी ट्रायंगुलर यानी आरा त्रिभुजाकार, इस तरीके से। यानी ऐसा तीन नंबर प्रैक्टिकल क्या आएगा कि फ़ंक्शन जनरेटर के द्वारा आपको वेव फॉर्म प्रदर्शित करनी है, उसके अंदर लिखा होगा साइन वेव, स्क्वायर वेव और ट्रायंगुलर वेव। तो आपको इस तरीके से आपको साइन वेव और प्रैक्टिकल के अंदर आ सकता है। इसके अंदर उद्देश्य क्या रहेगा जो मैंने अभी बता दिया है, औजार और सामग्री जैसे combination plier, cutting plier, screw driver, और अगर बात करें कि प्रोब्स लीड्स होंगी और एक फ़ंक्शन जनरेटर सीआरओ होगा, उसके बाद में एक सप्लाई जो ऐसी सप्लाई चाहिए और इतना ही। उसके बाद अपनी सावधानी क्या क्या लिखेंगे कि फ़ंक्शन जनरेटर का उपयोग करते समय अपने को सही तरीके से जो सीआरओ की जो लीड्स है वो सही तरीके से कनेक्ट करनी चाहिए, और जो सर्किट डायग्राम के माध्यम से अपने को क्या करना है, सभी कनेक्शन सावधानी पूर्वक करने हैं और सभी कनेक्शन लूज नहीं होने चाहिए और प्रॉपर सप्लाई अपने को देनी है। फ़ंक्शन जनरेटर को जो सप्लाई सोर्स से दी जाती है वो ही आपको टोटली देनी है 240 वोल्ट 50 हर्ट्ज। इसे डीसी से कनेक्टेड नहीं करना होता है। ये चीज़ें आप सावधानी के अंदर लिख सकते हो। तो ये थे आपके जो प्रैक्टिकल है, जो इम्पोर्टेंट है वो आने वाले। एक बार फिर से अपने देख लेते हैं कि सबसे पहले अपनों ने देखा DC, DC motor. DC motor के तीन प्रैक्टिकल है। पहले की बात करें अपने तो थ्री पॉइंट स्टार्टर का अध्ययन, उसके बाद में बात करें दो नंबर की, थ्री पॉइंट स्टार्टर से डीसी शंट मोटर को चलाना। तीन नंबर की बात करें डीसी शंट मोटर की स्पीड कंट्रोल। ठीक है, ये जो तीन प्रैक्टिकल रहेंगे आपके डीसी के बारे में। उसके बाद में थ्री फ़ेज़ इंडक्शन मोटर के बारे में आपके तीन प्रैक्टिकल हैं। पहला जो प्रैक्टिकल आएगा वो थ्री फ़ेज़ इंडक्शन मोटर के भागों का अध्ययन। उसके बाद में रहेगा थ्री फ़ेज़ जो इंडक्शन मोटर के स्पीड कंट्रोल। उसके बाद में जो, हाँ जी इसके इतने ही है। उसके बाद में C R O, C R O के जो है साइन वेव आपको दिखानी है। उसके बाद में डायोड का यूज़ करके, डायोड का यूज़ करके आपको दो वेव फॉर्म दिखानी है। अगर हाफ़ वेव है तो इस तरीके से और फुल वेव है तो आपको इस तरीके से सी आर ओ के द्वारा पढ़ते हुए दिखानी है। तीन नंबर क्या आएगा, फ़ंक्शन जनरेटर का यूज़ करके, फ़ंक्शन जनरेटर का उपयोग करना है और आपको तीन वेव फॉर्म देखनी है, साइन वेव, स्क्वायर वेव और ट्रायंगुलर वेव। इतनी प्रकार की आपको वेव फॉर्म देखनी है। तो ये जो आपका जो प्रैक्टिकल है वो रहेगा, ये आपके एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यानी आठ प्रैक्टिकल के अंदर एक दिन में तीन प्रैक्टिकल आएँगे और एक दिन में तीन आएँगे, तो छः प्रैक्टिकल यानी इसमें से आ सकते हैं। तो आपको इस तरीके से आपको अध्ययन करना है। सभी के अंदर सामग्री और कॉम्बिनेशन प्लायर जैसे कटिंग प्लायर कॉमन रहेंगे और आपको लिखना क्या क्या होगा, उद्देश्य, ये चीज़ आप लिखनी है, सामग्री, औजार, सुरक्षा सावधानी और रिजल्ट आपको लिखना है और विद डायग्राम आपको पूरा कम्प्लीटली होना चाहिए। ठीक है, तो आज की क्लास में इतना ही। ये है हमारा सेकंड ईयर के आईटीआई का जो प्रायोगिक परीक्षा होगी उसका जो सिलेबस है, यानी इस तरीके से ये आपने कह सकते हैं कि ये जो इम्पोर्टेंट प्रैक्टिकल है वो आपके आ सकते हैं और आने की संभावना है। तो इसे, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आज के लिए इतना ही, बने रहे हमारे यूट्यूब चैनल के साथ। Thank you, धन्यवाद।